Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज से हम करने वाले हैं क्वेश्चन आंसर सीरीज राजस्थान का इतिहास और संस्कृति के। फर्स्ट चैप्टर हमने पूरा पढ़ लिया है, अब हम उसके करेंगे क्वेश्चन आंसर। जिस तरीके से rbse की बुक हमने कंप्लीट की है सिक्स से टेन तक की, वन बाय वन बिल्कुल हमने एक भी चीज नहीं छोड़ी है, हर लाइन जो है वो क्वेश्चन के फॉर्मेट में देखी थी। इसी तरीके से हम यहाँ पर करने वाले हैं। और जिन बच्चों ने पीडीएफ ले ली है सिक्स से टेन तक की कंप्लीट rbse की, तो उन बच्चों को इतिहास, भूगोल और नागरिक शास्त्र, तो इन तीनों की पीडीएफ जो है वो मिल चुकी है। इसके साथ ये जो यूट्यूब पर डाला जा रहा है राजस्थान का इतिहास और संस्कृति, इसके क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वो भी आप लोगों को मिल जाएगी और इसके लिए आपको कोई भी अतिरिक्त भुगतान नहीं करना है, ठीक है। तो आप इस चीज को बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है कि ये जो पीडीएफ है ये आपको नहीं मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी जिन बच्चों ने पीडीएफ जो है वो पहले से ले रखी है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन वन। हमारे राजस्थान के लिए सबसे पहले राजपूताना शब्द का इस्तेमाल किसने किया? हमारे राजस्थान के लिए सबसे पहले राजपूताना शब्द का इस्तेमाल किसने किया? तो इसका सही आंसर जो है वो है जॉर्ज थॉमस। क्वेश्चन नंबर टू, हमारे राजस्थान राज्य के लिए सबसे पहले रायथान या राजस्थान शब्द का प्रयोग किसने किया? तो ऑप्शन जब जॉर्ज थॉमस आ जाता है, कर्नल जेम्स टॉड आ जाता है, तो कंफ्यूज हो जाते हैं दोनों में। याद रखना है राजपूताना शब्द का इस्तेमाल किया जॉर्ज थॉमस ने और रायथान या राजस्थान शब्द का प्रयोग किया कर्नल जेम्स टॉड ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, राजस्थान प्रदेश के लिए मरु शब्द का प्रयोग सबसे पहले कहाँ मिलता है? तो मरु शब्द का प्रयोग जो है वो सबसे पहले मिलता है ऋग्वेद में। क्वेश्चन नंबर फोर, तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को अंतिम रूप से सर्वसम्मति से हमारे प्रदेश का क्या नाम रखा? तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को अंतिम रूप से सर्वसम्मति से हमारे प्रदेश का क्या नाम रखा? तो इसका सही आंसर है राजस्थान। तो अब आपको ये क्वेश्चन आंसर जो है वो बिल्कुल इजी लग रहे होंगे क्योंकि हम बुक पढ़ चुके हैं। राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में हुआ? राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में हुआ? तो सही आंसर है सात चरणों में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बीकानेर, नागौर और जोधपुर का कुछ भाग प्राचीन काल में किस जनपद के नाम से जाना जाता था? बीकानेर, नागौर और जोधपुर, इसका कुछ भाग प्राचीन काल में किस जनपद के नाम से जाना जाता था? तो आप लोगों ने बिल्कुल सोच लिया होगा और फटाफट से आपके दिमाग में आ भी गया होगा। इतना ज्यादा मैंने आप लोगों को करवा दी है ये चीज कि आप लोग कोई भी क्वेश्चन जो है वो गलत नहीं करेंगे। आंसर है जांगल। जांगल प्रदेश कहा गया बीकानेर, नागौर और जोधपुर के भाग को।
नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवन, जांगल प्रदेश की राजधानी कौन सी थी? जांगल प्रदेश की राजधानी कौन सी थी? इसका सही आंसर है अहिछत्रपुर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, महाभारत काल में मत्स्य जनपद की राजधानी कौन सी थी? तो ठीक है, मत्स्य जनपद की राजधानी आपको याद है, तो आंसर क्या है? विराटनगर। याद रखना है, ये राजधानी हमें कहाँ मिलती है? महाभारत काल में। ठीक है, महाभारत काल में मत्स्य जनपद की राजधानी कौन सी थी? विराटनगर, जिसे हम बैराट कहते हैं। माही नदी के आसपास का प्रतापगढ़ का भूभाग किस नाम से जाना जाता था? माही नदी के आसपास का प्रतापगढ़ का भूभाग किस नाम से जाना जाता था? तो आप सभी जानते हैं कि इसका आंसर क्या है, कांठल, जो कि मैंने आपको चैप्टर पढ़ाते वक्त भी पूछा था। भैंसरोडगढ़ से लेकर बिजोलिया तक का क्षेत्र पठारी होने के कारण क्या कहलाता है? भैंसरोडगढ़ से लेकर बिजोलिया तक का क्षेत्र पठारी होने के कारण क्या कहलाता है? तो याद आया होगा आपको जब मैंने बताया था कि भैंस के ऊपर बिजली गिरी, याद आया आपको? इसका सही आंसर है ऊपर माल, भैंस के भैंस के ऊपर बिजली गिरी, ऐसे आप याद रख पाएंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन, उदयपुर का आसपास का क्षेत्र पहाड़ियों की अधिकता के कारण क्या कहलाता है? उदयपुर का आसपास का क्षेत्र पहाड़ियों की अधिकता के कारण क्या कहलाता है? इसका सही आंसर है गिरवा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, डूंगरपुर और बांसवाड़ा का क्षेत्र क्या कहलाता है? डूंगरपुर और बांसवाड़ा का क्षेत्र क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर है बागड़। ठीक है, बांगड़ नहीं है ये, यहाँ पर बिंदी नहीं आएगी, यह है बागड़। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टीन, कोटा और बूंदी का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है? कोटा और बूंदी का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर है हाड़ौती का क्षेत्र। कोटा, बूंदी, बारा और झालावाड़ ये हाड़ौती के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा है कोटा और बूंदी का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है? आंसर है हाड़ौती। तो आपको सब इजी लग रहा होगा। मुख्य रूप से मानव इतिहास को कितने प्रकारों में बांटा गया है? मुख्य रूप से मानव इतिहास को कितने प्रकारों में बांटा गया है? इसका सही आंसर है तीन प्रकार में। कौन-कौन से प्रकार में बांटा गया है? तीन प्रकार में, जिसमें क्या था? प्राग युग, आदि युग और ऐतिहासिक युग। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मानव इतिहास का काल जिसके ज्ञान के लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, जिसके लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, आंसर है प्राग युग। इसके लिखित साक्ष्य जो है वो उपलब्ध नहीं है, जैसे कि पाषाण काल। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन, मानव इतिहास का काल जिसके अपठनीय साक्ष्य उपलब्ध हैं, यानी कि अपठनीय साक्ष्य तो मिले हैं लेकिन वो पठन के लिए नहीं है, यानी कि पढ़ा नहीं जा सका है, तो इसका आंसर है आदि युग। और एग्जाम्पल में क्या बताया मैंने? हड़प्पा।
हड़प्पा काल या सिंधु घाटी सभ्यता, जहाँ पर साक्ष्य तो मिले हैं लेकिन वो अपठनीय हैं। हड़प्पा सभ्यता से लेकर 600 ईस्वी पूर्व तक, 600 ईसा पूर्व तक मानव इतिहास का युग है। तो देखिए हर चीज पता होती है लेकिन फिर भी गलती हो जाती है सेंटेंस को या वाक्य को अच्छे से समझने में। तो यहाँ पूछा है हड़प्पा सभ्यता से लेकर 600 ईसा पूर्व तक, इस इतिहास का युग जो है वो कहलाता है आद्य युग, ठीक है। और हड़प्पा सभ्यता से पहले का प्राक युग और हड़प्पा सभ्यता के बाद का ऐतिहासिक युग। 600 ईस्वी पूर्व से लेकर आज तक के युग को क्या कहा जाता है? तो ये अब हम समझ गए हैं, इसे कहा जाता है ऐतिहासिक युग। नेक्स्ट देखिए 20 क्वेश्चन, मानव ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया? मानव ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया? तो इसका सही आंसर है तांबा का। नेक्स्ट है क्वेश्चन 21। तो जिन बच्चों को लग रहा है कि ये बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो देखिए चैप्टर के अकॉर्डिंग ही मैं चल रही हूँ। हर पैराग्राफ को मैंने क्वेश्चन के फॉर्मेट में किया है और जितना कोई जो भी इजी है या हार्ड है सभी यहाँ पर आपको मिलेंगे और बिल्कुल लाइन बाई लाइन मिलेंगे। कालीबंगा की खोज किसने की? कालीबंगा की खोज जो है वो की अमलानंद घोष ने। क्वेश्चन नंबर 22, कालीबंगा सभ्यता कहाँ विकसित हुई? कालीबंगा सभ्यता कहाँ विकसित हुई? तो यह हनुमानगढ़ जिले में विकसित हुई, जो कि घग्गर नदी के किनारे मानी जाती है। नेक्स्ट है घग्गर नदी के किनारे कौन सी सभ्यता विकसित हुई? तो आंसर जो है वो बिल्कुल अभी बताया गया है कि घग्गर नदी के किनारे जो है वो कालीबंगा सभ्यता विकसित हुई। अगला देखिए, डॉक्टर बी बी लाल और बी के थापर ने किस सभ्यता का उत्खनन कार्य किया? तो फटाफट से बताइए। अब ये क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रही हूँ कि डॉक्टर बी बी लाल और बी के थापर ने किस सभ्यता का उत्खनन कार्य किया? तो सोचिए इसका आंसर क्या होगा। आपने तो फटाफट से सोच लिया होगा। सही आंसर क्या है? कालीबंगा सभ्यता। इन्होंने इसका उत्खनन कार्य किया था। देखिए उत्खनन कार्य जो है और खोजकर्ता दोनों ही अलग-अलग आपको याद रखने हैं। कालीबंगा सभ्यता का जो उत्खनन कार्य है वो बीबी लाल और बी के थापर ने किया। और जब बात आएगी कि कालीबंगा सभ्यता की खोज किसने की, तो अमलानंद घोष ने की। किस सभ्यता की खुदाई में मिले मकानों का निर्माण ईंटों से हुआ? तो यहाँ मकानों का निर्माण जो है ईंटों से हुआ, वो है कालीबंगा सभ्यता। तो याद आया होगा आपको कि कालीबंगा सभ्यता में मकानों का निर्माण जो है वो ईंटों से हुआ था, धूप में पकाई हुई ईंटें।
किस सभ्यता में गंदे पानी को निकालने के लिए लकड़ी व ईंटों से नालियों का निर्माण किया गया? तो ये एक अच्छी सभ्यता मानी गई है, क्योंकि यहाँ पर देखिए बिल्कुल आधुनिक काल की तरह ही गंदे पानी को निकालने के लिए लकड़ी और ईंटों की नालियाँ बनाई गई। तो ये बनाई गई हैं कालीबंगा सभ्यता में, याद रखना है आपको इस चीज को। नेक्स्ट है क्वेश्चन 27, किस सभ्यता के खुदाई में एक टीले पर दुर्ग के अवशेष मिले हैं? किस सभ्यता की खुदाई में एक टीले पर दुर्ग के अवशेष मिले हैं कि यहाँ किला हुआ होगा? तो ये आंसर है कालीबंगा सभ्यता। नेक्स्ट है क्वेश्चन 28। तो जैसे मैं हमेशा से बोलती हूँ कि यदि आप नोट्स बना रहे हैं तो बिल्कुल नोट्स बनाइए टॉपिक वाइज। अभी हम कालीबंगा सभ्यता की बात कर रहे हैं। विश्व में सबसे पहले जुते हुए खेत के साक्ष्य किस सभ्यता से मिले हैं? या सबसे पहले दो फसल उगाने के साक्ष्य, एक साथ दो फसल उगाने के साक्ष्य कहाँ मिले हैं? इसका आंसर है कालीबंगा सभ्यता, जहाँ से हमें जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। अगला देखिए, किस सभ्यता में गाय के मुख वाले प्याले मिले हैं? अब देखिए ये जो है आपको बिल्कुल नया क्वेश्चन मिला है जो कि आपने नहीं पढ़ा है, और यही क्वेश्चन यदि एग्जाम में आ गया तो आपको सभ्यताएँ आपने याद कर ली हैं फिर भी आपका वहाँ पर आंसर नहीं आ पाएगा। याद रखना है कि गाय के मुख वाले प्याले जो हैं वो हमें मिले हैं कालीबंगा सभ्यता से। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 30, कालीबंगा की खुदाई में प्राप्त सभ्यता के पाँच स्तर में से कितने स्तर हड़प्पा से भी प्राचीन हैं? कालीबंगा की सभ्यता की खुदाई में प्राप्त पाँच स्तर में से कितने स्तर हड़प्पा से भी प्राचीन हैं? तो इसका आंसर है वो है दो स्तर। नेक्स्ट देखिए 31 क्वेश्चन, कालीबंगा की सभ्यता में मिले बर्तनों का कौन सा रंग है? तो बताइए कालीबंगा की सभ्यता में मिले जो बर्तन मिले हैं उनका रंग कौन सा है? तो ऑप्शन देखिए लाल, नीला, पीला या काला। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा लाल। नेक्स्ट है, क्योंकि कालीबंगा का अर्थ समझकर कि काले रंग की चूड़ियाँ, तो वहाँ आप काला जो है वो बर्तन का रंग कर सकते थे, ठीक है, याद रखना है लाल। किस सभ्यता में खुदाई में एक बच्चे के कंकाल की छह छिद्र वाली खोपड़ी मिली है जिसे कपाल छेदन की क्रिया का अनुमान लगाया जाता है कि यहाँ पर जो एक्सपेरिमेंट जैसे हम जानते हैं वो होते होंगे, तो क्योंकि यहाँ पर एक बच्चे के कंकाल की छह छिद्र वाली खोपड़ी मिली है तो ऐसा मिला है कालीबंगा सभ्यता में।
नेक्स्ट देखिए थर्टी थ्री क्वेश्चन, कालीबंगा सभ्यता को कितने भागों में बांटा गया है? कालीबंगा सभ्यता को कितने भागों में बांटा गया है? तो इसका सही आंसर जो है वो है दो भागों में। कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में। नेक्स्ट देखिए थर्टी फोर क्वेश्चन, कालीबंगा शब्द का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ जो है वह है काले रंग की चूड़ियां, और बर्तन कैसे मिले हैं? लाल रंग के। नेक्स्ट देखिए थर्टी फाइव क्वेश्चन, किस सभ्यता के तांबे के औजारों के निर्माण का केंद्र होने के कारण ताम्रवती भी कहा जाता है? उसे ताम्रवती नगरी भी कहा जाता है, क्योंकि वहां पर तांबे के औजार जो है वो काफी मिले हैं। तो यहाँ पर औजारों का निर्माण होता होगा। तो ये है आहड़ सभ्यता। आहड़ सभ्यता से हमें क्या मिला है? तांबे के औजार के निर्माण के केंद्र होने का प्रमाण मिलता है कि यहाँ पर औजारों का निर्माण होता होगा। तो आंसर क्या है? आहड़ सभ्यता। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स क्वेश्चन, आहड़ सभ्यता की खुदाई कार्य किसके निर्देशन में हुआ और खोजकर्ता जो है कौन है? आहड़ सभ्यता की खुदाई कार्य किसके निर्देशन में हुआ और इसके खोजकर्ता कौन है? तो देखिए इसका सही आंसर है अक्षय कीर्ति व्यास। तो यहाँ पर थोड़ा सा सही से नहीं लिखा हुआ है। तो आहड़ सभ्यता की खुदाई का कार्य जो है वो अक्षय कीर्ति व्यास के निर्देशन में हुआ। और इसके अलावा याद रखना है कि यहाँ पर जो खोज करता है वो कौन है? खोज करता है, तब भी आपका आंसर क्या होगा? अक्षय कीर्ति व्यास। ठीक है, थोड़ा सा सेंटेंस मैंने चेंज कर दिया है, कंफ्यूज नहीं होना है। अक्षय कीर्ति व्यास के निर्देशन में खुदाई का कार्य हुआ तो खोजकर्ता कौन कहलाएंगे? अक्षय कीर्ति व्यास। नेक्स्ट है थर्टी सेवन क्वेश्चन, आहड़ सभ्यता की खुदाई कार्य किसने किया? तो अब देखिए खोजकर्ता कौन है? अक्षय कीर्ति व्यास। और खुदाई का कार्य जो है वो किया Ratan Chandra Agarwal, H D Sankalia. Ratan Chandra Agarwal, H D Sankalia. ठीक है, इन्होंने किया खुदाई का कार्य। किसके निर्देशन में किया? अक्षय कीर्ति व्यास के निर्देशन में किया। गिलुंड सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई? गिलुंड सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई? तो इसका सही आंसर है बनास नदी के किनारे। गिलुंड सभ्यता जो है वह राजसमंद जिले में बनास नदी के किनारे विकसित हुई। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, गिलुंड सभ्यता कहाँ विकसित हुई? तो अभी मैंने आपको बताया गिलुंड सभ्यता जो है वह राजसमंद जिले में विकसित हुई।
तो आज का ये अंतिम प्रश्न देखिए, गिलुंड सभ्यता का खुदाई कार्य किसने किया? तो उत्खनन कार्य जो है वो कौन है गिलुंड सभ्यता के? तो देखिए ऑप्शन अगर मैं पूछ लूं आपसे कि बीबी लाल हैं, डॉक्टर बी एस शिंदे हैं, प्रोफेसर गोगरी पोसाल हैं, तो कौन है गिलुंड सभ्यता के खुदाई कार्य से संबंधित? तो इसका सही आंसर जो है वो देखिए बीबी लाल भी हैं, डॉक्टर वी एस शिंदे हैं और प्रोफेसर ग्रेगरी पोशाल भी हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आज हमने 40 क्वेश्चन किए हैं। वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, मुझे नहीं लगता है कि आपको एक भी क्वेश्चन में परेशानी होगी, क्योंकि चैप्टर पढ़ने के बाद हर क्वेश्चन जो है वो इतना इजी हो जाता है। और आप तो सोचिए कि आपकी जो रिवीजन है जो आप करेंगे वो रिवीजन तो आप यहीं पर कर लेंगे। तो मिलते हैं इसी तरीके से क्वेश्चन आंसर सीरीज के साथ। Thank you.